तो आज हम बनाएंगे सुखा जावला और प्यास मिलाकर सबजी तो चलिए इसकी रेसिपी देखना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कड़ाई में हम ऑईल दाल देंगे तीन चमच तीन बड़े चमच ऑईल आट कर देंगे जब तेल करम हुझा है तो इसमें एक चोटा चमच जीरा एट कर देंगे 30 सैकंड तक उसे बबल जाना देंगे स्टार कते हैं फिर जप अच्छे से यस तरह से बबल जाने लग जह याई फिर इसमें हम कड़ी पत्ता कर देंगे 10 से 12 कड़ी पत्ता याड़ करके इसमें भी ध्ररबाद सा बॉइस ज़ब आने देंगे और पे फिर जो प्यास की भाजी होती है, उसी की प्यास जित्ती होगी, उतनी पूरी प्यास हम एड़ कर देंगे, और ये देखिए ये सुखा जावला है, इसे सुखड भी बोलते है, और ये 200 ग्राम के आसपा से इसे खूब देर तक पानी में भीगा कर रखेंगे, फिर जब उसकी मटी जो है वो नीचे आजाए, तो उसे अच्छे से वाश करेंगे, क्योंकि इसमें मटी बहुत होती है, वाश करके अच्छे से उसका पानी स्ट्वेन होने देंगे, फिर इसमें एड़ कर देंगे, एड़ करके इसे खूब भून लेंगे, भून कर 2-3 मिनिट तक, फिर इ देखे इसका पानी निकल रहा है, जब इसका पानी, देखे, कितना पानी चूट रहा है, फिर जब इसका पानी सूखने आ जाए, फिर इसमें हम 2 टमाटर ले लेंगे, और ये 10-12 हरी मिर्च ले लेंगे, 8-10 आप लोग तीखा जितना खाते हो उससाब से, मिर्च एड़ कर आप करेंगे, जब जावले का पानी जै वो सूख जाए, उसके बाद ही आड़ करेंगे, जावर गैस की फ्लेम को हाई ही रहने तेंगे और टमाटर और मिर्ची दाल कर भी अच्छे से इसे बूनेंगे, प्योंकि निकलेगा, अच्छे से फिर से 2-3 मिनिट लेंगे, आप ह तेस्ट के हिसाब से एड़ करें और हम हल्दी पावडर चमड़ और एक चम्मच धन्या पावडर अड़ करेंगे और इसे अच्छे से फिर से भून लेंगे से एक मिनिट के लिए फिर से अच्छे से भून लेंगे जितना भुनों के उतना अच्छा इसका टेस्ट आएगा फिर ये दो बंच हरी प्यास का है यानि कि spring onion जो हमने प्यास जितनी डाले ये दो बंच है इसे भी अच्छे से पानी में विगा कर रखेंगे फिर इसे भी अच्छे से वाश कर लेंगे और इस तरह से चंदी में रख इसे भी मिक्स करके उपर नीचे अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से भून लेंगे स्वारी मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करके अभी इसका भी पानी बहुत निकलेगा गैस की फ्लेम को हाई ही रहने देंगे ये देखे कितना पानी इसका जो है वो निकल रहा है प पानी को हाई फ्लेमे करके हे पानी को सूखने देंगे जब तोड़ा देखे इतना कॉंटिती में जब नीच देखिए ठाल्डा भॉटकन View मिनिट के लिए गरिणी हे पंच मिनिट में पक जाएगी जब जब पंच-णी हो जाए फिर यह देखिए घणी में फटा अब हम इसे देखें कलर जो है पूरा चेंज होगे इसका अब हम इसे गैस की फ्लेम को हाई खरके भून लेंगे दो तिन मिनिट अच्छे से तीन चार मिनिट भून लेंगे भूनने से ही इसका जो है टेस्ट आएगा जो नीचे हलका थोड़ा बहुत पानी अगर रहा भी तो गैस की फ्लेम हाई करके हम भून लेंगे तो वह सूप जाएगा यह देखे हमारी भाजी जो है सूखट यानि की सूखा जावला और प्यास की भाजी मिला कर जाएए सबजी रेडी हो गई है अगर आप लोगों को हमारी रसीपी से अच्छी लगती है तो लाइक शेर कॉमे वढ़ दो लूनी देखे हमारी जो हमारी ले जाएपा बोई और वेखे हमारी मिला कर आप ले भष्ट लेगर देखे हमारी मिला की लेखा लेगाड़ जगुर प्याशनिय। झेर ले ओवर एग यवर